हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक ऐसा फैसला लिया गया है जिससे private banks पे जो embargo लगा हुआ है, बैन लगा हुआ है गवर्नमेंट बिजनेस को लेकर के, उसको हटा दिया गया है। अब जितनी भी प्राइवेट बैंक हैं वो गवर्नमेंट बिजनेस में पार्टिसिपेट कर सकती हैं और गवर्नमेंट रिलेटेड बैंकिंग ट्रांजैक्शन अब उनके द्वारा किया जा सकता है, जैसे कि taxes और दूसरे रेवेन्यू पेमेंट फैसिलिटीज़ हो गए। अब तक क्या था कि जो सरकारी बैंक थी उनके द्वारा ये सब सारा काम किया जाता था, लेकिन अब सरकार ने प्राइवेट बैंक पर, पर से भी बैन हटा दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी पूरे फैसले के बारे में बात करने वाले हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा और इसके मायने क्या हैं। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman का ट्वीट देख सकते हैं आप। उन्होंने बेसिकली यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है कि private banks पर से embargo को हटा दिया गया है और अब जितने भी private banks हैं वो पार्टिसिपेट एक तरह से इक्वल रोल प्ले करेंगे भारत के डेवलपमेंट में, और सरकार के द्वारा जो अलग अलग social sector initiatives को शुरू किया जाता है उसमें भी इनका बहुत बड़ा रोल होने वाला है। बुधवार को फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये फैसला लिया गया है। इसमें गवर्नमेंट रिलेटेड बिजनेसेस से जो है आप कर सकती हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे collection of taxes, pension payment और small savings schemes जो निकाला जाता है सरकार के द्वारा वो। तो कुल मिलाकर आपको अगर मैं बताऊं तो जितने भी सरकार को अगर बैंकिंग सेक्टर से अगर मान लीजिए कोई स्कीम है और उस स्कीम को रन करना है सरकार को, तो जो भी ट्रांजैक्शन होता है वो सब अभी फ़िलहाल सरकारी बैंक के द्वारा होता है, लेकिन अब इसे प्राइवेट बैंक के भी द्वारा किया जा सकता है। यहाँ पे अब जैसे ही embargo हटा दिया गया है सरकार के द्वारा, तो अब जो भी private sector बैंक है वो अब उन्हें आरबीआई से परमिशन नहीं लेना पड़ेगा गवर्नमेंट बिजनेस और गवर्नमेंट एजेंसी बिजनेस करने के लिए। अभी फ़िलहाल सिर्फ कुछ ही लार्ज private sector हैं जिनको अलाउ किया गया है इस तरह के बिजनेस को करने के लिए। और अगर गवर्नमेंट रिलेटेड बैंकिंग ट्रांजैक्शन की बात करें तो इसमें क्या-क्या आता है? taxes आते हैं, दूसरे रेवेन्यू पेमेंट्स आते हैं, pension पेमेंट आते हैं और small savings schemes आते हैं गवर्नमेंट रिलेटेड बैंकिंग ट्रांजैक्शन में। 2012 में फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये फैसला लिया गया कि प्राइवेट बैंक पर से embargo को नहीं हटाया जाएगा, वो तीन सालों तक और गवर्नमेंट रिलेटेड बिजनेस को नहीं कर सकती हैं। यहाँ पे तीन साल के बाद 2015 में सरकार के द्वारा सेम फैसला लिया गया कि embargo नहीं हटाया जाएगा यहाँ पे। लेकिन जो पहले से private sector बैंक थी जो कि गवर्नमेंट एजेंसी बिजनेस करती थी उनको यहाँ पे बरकरार रखा गया, लेकिन कोई फ्रेश ऑथराइजेशन किसी भी बैंक को यहाँ पे नहीं दिया गया। जो भी प्राइवेट बैंक या फिर public bank government related business करता है तो उसको यहाँ पे आरबीआई के द्वारा कुछ कमीशन दिया जाता है। सेंट्रल बैंक यहाँ पे यानी कि आरबीआई जो है जनरल बैंकिंग बिजनेस, चाहे वो सेंट्रल का हो या फिर स्टेट का हो, उसको कैरी करने के लिए एक किसी एजेंसी बैंक को अपॉइंट करती है और ये जो और उसको फिर कमीशन दिया जाता है। आरबीआई एक्ट 1934 के सेक्शन 45 के अनुसार ये बातें की जाती हैं। अगर हम बात करें कि किस किस चीज़ के लिए किस किस ट्रांजैक्शन जो है एलिजिबल है कमीशन पाने के लिए, तो यहाँ पे revenue receipts, payment on behalf of the central and state government, state और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो भी पेमेंट होता है उसके लिए भी यहाँ पे कमीशन दिया जाता है बैंकों को। pension पेमेंट और कोई भी ऐसा पेमेंट ट्रांजैक्शन जो कि आरबीआई के द्वारा स्पेसिफाइड किया गया है, उन सब के लिए यहाँ पे कमीशन दिया जाता है आरबीआई के द्वारा। अब देख सकते हैं यहाँ पे commission paid to banks by RBI लिखा हुआ है। टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन जैसे कि अगर रिसिप्ट हो गया फिजिकल मोड में हुआ तो पर ट्रांजैक्शन यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ दिए जाते हैं आरबीआई के द्वारा। रिसिप्ट्स अगर ई मोड में होता है, इलेक्ट्रॉनिक मोड में, तो नौ रुपया पर ट्रांजैक्शन दिया जाता है। पेंशन पेमेंट पे पचहत्तर रुपया और पेमेंट अदर देन पेंशन इसके लिए यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव पैसा जो है वो दिया जाता है सौ रुपये पे। तो ये तो हो गया किस तरीके से कमीशन दिया जाता है। अब हम बात करते हैं कि जो कस्टमर्स हैं उनके लिए जो पूरा फैसला है वो किस तरीके से बेनिफिट बेनिफिशियरी हो सकता है। यहाँ पे कस्टमर्स को इस हिसाब से फ़ायदा हो सकता है कि अभी कोई भी बड़ा बड़ा बिजनेस या फिर फर्म को अपने अकाउंट को मेंटेन करने के लिए पब्लिक सेक्टर बैंक ज़्यादातर लोग चुनते हैं, यहाँ पे टैक्स पे करने के लिए या फिर कुछ भी। अब क्या हो सकता है, प्राइवेट बैंक को भी यहाँ पे चुना जा सकता है कस्टमर्स के द्वारा। इसके अलावा सरकार के द्वारा जो अलग-अलग सोशल सेक्टर प्रोग्राम चलाए जाते हैं समाज को बढ़ावा देने के लिए, लोगों में समानता लाने के लिए, तो ये सब प्रोग्राम भी अब private banks के द्वारा किया जा सकता है। और जब ऐसा किया जाएगा तो प्राइवेट बैंक भी एक तरीके से अपने दायित्व को समझेगी और वो पूरा करेगी। इन सब के अलावा जो फ्लो ऑफ करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट होता है बैंक के अंतर्गत, चाहे फिर बात हो पेंशन अकाउंट की, वो हमेशा बरकरार रहेगा, उसका फ्लो अच्छा रहेगा। हालांकि इस पूरे कदम से अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि जो पब्लिक सेक्टर बैंक है उन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालेगा ये। अभी पब्लिक सेक्टर बैंक के लिए गवर्नमेंट रिलेटेड बिजनेस बहुत बड़ा बिजनेस है, लेकिन चांसेस है कि एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद ये सारा बिजनेस जो है वो private banks में शिफ्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो private banks हैं, उम्मीद है कि ये ज़्यादा जो ट्रांजैक्शन रिलेटेड बिजनेस है, जो नॉर्मल ट्रांजैक्शन रिलेटेड बिजनेस होता है, उसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देगी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है। अलग-अलग मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा जो डिप्लॉयमेंट ऑफ फंड से जुड़े काम होते हैं उन पर ये जो private sector की बैंक है वो ध्यान देगी, जो कि उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में grant of government businesses to private banks के बारे में इतना ही था। आई होप आपको इससे कुछ नई जानकारी मिली होगी। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।